अच्छा चाची हमारे लिए काम करोगी क्या आज तुम हमको दिखाओगी दिखो आप ऐसी बाती भूलकर हमारा तवाना गरम करो दोस्तो हमारे देश में लोग मूबीज या बैट स्रीज में बोल्ट सीन देखना बहुत ज़्यदा पसंद करते हैं बीच बीच में मूबीज में ऐसा होना लोगों को अधिक पसंद आता है आज हम आपको उन बैट स्रीज के बारे में बताएंगे जिन में होट सीन को बहुत ज़्यदा दिखाया गया है तो अगर आपको भी इसी तरह की मूबीज या बैट स्रीज देखना पसंद है तो इस वी सीज बैब सरिज बेश्ट है क्राइम एंड थिलर एक्टिविटी के ऊपर स्रीज की स्टोडी की अगर हम बात करें तो स्रीज की स्टोडी सुरू होती है चार दोस्तों से लेकिन अचानक से ही उनमें से एक दोस्त मिसिंग हो जाता है कि असल में ओ किस तरह से सोनी ली उपर और इसे IMDB रेटिंग देती है 10 में से 6.5 की नमबर टू पित्था काली बैप स्रीज बेश्ट है क्राइम थिलर एंड एक्सन एक्टिविटी के उपर स्रीज की कॉंसेप्ट की अगर हम बात करें तो स्रीज की कॉंसेप्ट एक छोटे से गाउं से सुरू होती है और इस छोटे से गाउं में एक छोटे से कंपेडिसन को लेकर एक अची खासी क्राइम को भी अंजाम दी जाती है इसी बीच इस स्रीज में एक ऐसी फैमिली दुस्मनी को दिखाई जाती है जो कि आपको सच में बहुत ज़्याद इंड्रेस्टिंग लगने वाली है स्रीज में पॉलिटिकल क्राइम से लेकर रिवेंज तक हर एक चीज दिखाने की कोशिस की गई है स्रीज को चाहे तो आप देख सकते हैं आहा ओर्जिनल पर और इसे IMDB रेटिंग देती है टेन में से 8.4 की नमबर तीन फाल बैप स्रीज बेश्ट है क्राइम थीलर एंड मिश्टरी एकिविटी के ऊपर बैप स्रीज की स्टोडी सुरू होती है एक ऐसी लड़की से जो की एक एक एकसिडेंट की वजह से अपनी यादास्त खो बैटती है लेकिन ओ किसी भी तरह से अपने अतीत के बारे में जानना चाहती है और अपने उस एक्सिडेंट के बारे में किसी भी तरह से पता लगाना चाहती है और लास्ट अक उस लड़की की यादा स्वाबस आती है या फिर नहीं आती है यही दिखाने की कोशिस की गई है इस complete वेब स्रीज में स्रीज को चाहे तो आप देख सकते हैं डिजनी पलस होटी स्टार पर और इसे IMDB रेटिंग देती है 10 में से 5.8 की